नमस्कार, खास मुलाकात में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय कुमार। आज विशेष मेहमान के तौर पर हमारे साथ है BRS के कद्दावर नेता M.N.Sriniwas गारू, जिन्होंने बीते तीन दशकों से सियासत में जीतोड़ मेहनत की है। उन्नीस सौ चौरानवे में टीडीपी हैदराबाद के अध्यक्ष बने, दो हज़ार आठ के उपचुनाव में सीपीएम, दो हज़ार नौ में टीआरएस, दो हज़ार चौदह में बीजेपी और दो हज़ार अठारह में कांग्रेस के साथ गठबंधन के कारण एमएन का टिकट कट गया और इस बार M.N.Sriniwas गारू मुशीराबाद विधानसभा सीट से BRS की टिकट के प्रबल दावेदार माने जाते हैं। इस बारे में उनसे सीधे मुखातिब होते हैं। श्रीनिवास साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार, नमस्कार, बहुत बहुत।
सर, सबसे पहले तो बात करना चाहेंगे मुशीराबाद सीट को लेकर के, वहां पर किस तरह की तैयारी है आपकी, कौन-कौन से मुद्दे हैं स्थानीय?
पिछले तीस साल से मैं मुशीराबाद में काम कर रहा हूँ।
जी जी
कईयों अलायंस हुआ,
जी
हर अलायंस में भी मैं पूरा दिलचस्पी से, दिल और जान से मेहनत किया। जहाँ तक हो सकता वहाँ तक मेरा पूरा सहयोग जिस पार्टी के साथ गठबंधन था वो उम्मीदवार को जिताने के लिए मेरा कोशिश मैं किया। और हर टाइम भी हमारे पार्टी के सदर कभी भी उनका आशीर्वाद से कहीं भी उनको आंच नहीं आए सरकार, मैं जो भी पार्टी था वो पार्टी के उम्मीदवार को जिताने के लिए काम किया।
जी सर, हमारी शुभकामना भी है कि आप पार्टी के लिए काम करें, आम जनता के लिए काम करें, देश की सेवा करें। और आप मुशीराबाद को अगर देखा जाए तो वहाँ पर जो सिटिंग एमएलए हैं, इसके अलावा आपकी प्रबल दावेदारी है और पूर्व मंत्री के दामाद भी, उनको भी एक दावेदार के तौर पर माना जाता है। तो इसको आप किस रूप में लेते हैं, कैसे पार्टी हैंडल करेगी? चूँकि आप भी, आपका भी बहुत कड़ा मेहनत रहा है उस सीट को लेकर के, तो पार्टी आपको भी इग्नोर नहीं कर सकती है।
मैं पिछले तीस साल से तेलुगु देशम पार्टी में कईयों होदा हैदराबाद में किया और ख़ासकर मुशीराबाद कॉन्स्टिट्यूंसी हलके का इंचार्ज भी था।
जी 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 बिल्कुल।
हर इलेक्शन में सभी सहयोग पार्टी का इलेक्शन इंचार्ज जिम्मेदारी निभाते हुए हर कार्यकर्ता से हर बस्ती में, हर महल्ले में मेरा अपना पहचान बनाया। और दो हज़ार दो से पहले जब हमारा हुकूमत था, गवर्नमेंट था, जब चौबीस घंटे जो भी मुद्दे थे, जो भी मसाइल थे, जो भी मसला लोकल थे, वो हल करने के लिए हम लोग पूरा पूरा कोशिश करें। उसके बाद में भी अपोजिशन में भी पिछला दो हज़ार नौ तक, उन्नीस तक मैं अपोजिशन में था
जी,
और उन्नीस के बाद मैं हुकूमत BRS पार्टी में आया और उन्नीस से पहले भी अपोजिशन में लगातार दिल और जान से मैं लोगों का मसाइल हल करने के लिए लोगों के बीच में 24 घंटा मैं उनका 24/7 उनका खातिर करने के लिए उनके उनके फ़ोन 24 घंटे भी मेरा फ़ोन ऑन रहता। कोई भी कोई भी टाइम का फ़ोन किए तो मैं फ़ोन उठा के उनका समाधान करता हूँ। जो भी मसला वो रात में भी हो तो कोई भी मसला आया तो मैं ज़रूर उसको हल करने के लिए कोशिश करता हूँ।
जी। तो बिल्कुल M.N.Sriniwas गारू की बहुत कड़ी मेहनत रही है, चाहे टीडीपी हो चाहे BRS में हो, वो मुशीराबाद में खासकर आम लोगों से जुड़े हुए हैं और उन्होंने साफ कहा कि वो समर्पित तौर पर एक नेता के तौर पर, कार्यकर्ता के तौर पर जी तोड़ काम करते रहेंगे। और ये किसी भी नेता के लिए असहज स्थिति होती है कि सवाल पूछा जाए कि वो आपको अगर टिकट पार्टी नहीं देती है तो आप क्या करेंगे। सर, ये एक व्यक्तिगत मुशीराबाद सीट की बात हो गई जिसको लेकर के आपने बताया कि आपकी जनता में पैठ है, लेकिन ओवरऑल तेलंगाना की बात की जाए तो कम से कम दर्जन भर ऐसी सीटें हैं जहां पर कई दावेदार हैं BRS के और वो सभी कद्दावर नेता हैं। जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पर देखा जाए तो माहेश्वरम सीट, केटीआर साहब ने खुलकर के धमकी दे दी कि अगर उनको टिकट नहीं देंगे तो वो पार्टी छोड़ देंगे। तो ये परिस्थितियां आगे जाकर के और एग्रीवेट होगी क्या बाकी सीटों पर भी?
नहीं, जो लोग पार्टी पे भरोसा है
जी, तो केटीआर जी जी,
हमारे हमारे सदर पे भरोसा है, जो लोग उम्मीदवार ज़रूर एक से बढ़ के उम्मीदवार हर क्षेत्र में रहते।
जी, तीगल कृष्णा रेड्डी का भी अपना बहुत बड़ा नाम है और अगर उन जैसी हस्ती ये बोलते हैं कि मैं पार्टी छोड़ दूंगा अगर टिकट नहीं मिला, तो इसका दुष्प्रभाव क्या पार्टी के दूसरे नेताओं पर पड़ेगा?
ये तो ये तो ये तो ये तो मीडिया में आ रहा है, कहीं भी वो खुल के आज तक मीडिया के सामने आया नहीं।
जी
मीडिया में स्टोरीज बना रहे, चंद लोग अफवाह फैला के पार्टी को डैमेज करने, लोगों का हौसला कम करने के लिए कांग्रेस पार्टी में चंद लोग सोशल मीडिया में नए से अफवाह फैला के गुमराह कर रहे लोगों को, ये जा रहा वो जा रहा, ये ग्लोबल पब्लिसिटी करके लोगों को गुमराह कर रहे हैं। कोई किधर जाने वाला नहीं है। जो केसीआर पे विश्वास है, जो BRS सदर पे विश्वास है, वो लोग ज़रूर इसी में रहेंगे और एक से ज़्यादा ज़रूर रहते, हर जगह रहते, हर फैमिली में भी कंपटीशन रहता, कंपटीशन रहता।
बिल्कुल बिल्कुल स्वाभाविक भी है। जी जी
तो कंपटीशन रहने से जिसको जहाँ इस्तेमाल करना, जिसको जैसे अकोमोडेट करना, जिसको जो जिम्मेदारी देना, वो ज़रूर केसीआर साहब देते हैं। वैसे उन लोगों को सबको कैसे इस्तेमाल करना, उनके सर्विसेज कहाँ यूज़ करना, वो करते हैं।
सर, मुशीराबाद में जो सिटिंग एमएलए हैं उनके पिछले कामकाज को आप कैसे आकलन करेंगे, खासकर मुशीराबाद में?
मुशीराबाद में पार्टी तंदुरुस्त है,
जी।
कोई शक नहीं है कि मुशीराबाद कोई पार्टी भी आज मुशीराबाद में BRS को हराने वाला पार्टी नहीं है।
जी।
मगर जो लोग इसमें काम करते, जमहूरियत में जो पार्टी में काम करते, जो मेंबरशिप लेते, उनको हक बनता।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उनके हक के हिसाब से वो लोग अपना हक मांगने के लिए पार्टी के सुप्रीमो से, पार्टी के सदर से, पार्टी के जिम्मेदार लोगों से वो लोग अपना हक मांगने का हक सभी रखते। वैसे मेरे से भी ज़्यादा लोग वहाँ कहीं और उम्मीदवार भी अपना कोशिश जारी है, उसी हिसाब से हम लोग भी अपना कोशिश जारी रखें। जो भी फैसला केसीआर साहब लेते हैं सभी उसको मानना पड़ता और सब उसको फॉलो करना पड़ता।
बिल्कुल। सर, M.N.Srinivas गारू की सलाहियत, उनके सामर्थ्य पर कहीं कोई मीडिया या कोई आदमी सवाल उठा नहीं सकता। वाकई आपने काफ़ी मेहनत की है सीट को लेकर के, लेकिन ये एक मीडिया चर्चा का विषय होता है जो कि बहुत सारे दावेदार होते हैं। इसमें नैनी नरसिम्हा साहब, जो कि पारिवारिक संबंध है केसीआर का, उनका पुराने नेता रहे थे, दिवंगत हो चुके हैं, उनके दामाद भी उसी इलाके से आते हैं और माना जाता है कि उनको भी, वो भी टिकट के लिए प्रयासरत हैं, तो उनके बारे में क्या कहेंगे आप?
वो दो सौ दो हज़ार अट्ठारह में भी कोशिश की है, जब नरसिम्हा रेड्डी साहब जिंदा थे, वो होम मिनिस्टर भी थे, वो भी जब उम्मीदवार थे, उनका हक है, वो भी कोशिश कर सकते हैं, उसमें कोई दो राय नहीं है।
जी।
वो भी पार्टी में काम कर रहे हैं, तो पार्टी अल्टीमेटली पार्टी डिसाइड करता। केसीआर साहब जो लोग काबिल है, जो लोगों को जो जिम्मेदारी देने से निभा सकते हैं, जो जिम्मेदारी उनको सौंपे सो आगे ले, ले जा सकते पार्टी को, जो लोग पार्टी को मेहनत कर सकते हैं, वो केसीआर साहब डिसाइड करने के बाद सभी उसको मानना पड़ता, उनका डिसीजन सभी मानना पड़ता।
तो हम मुशीराबाद सीट को लेकर के चर्चा कर रहे थे, अब तेलंगाना की राजनीति को लेकर के अगर चर्चा करें तो सर, कांग्रेस पार्टी बार बार कह रही है या फिर बीजेपी बार बार कह रही है कि BRS के बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो असंतुष्ट हैं और चुनाव से पहले वो टूटकर दूसरी पार्टियों में जाएंगे। आपको ऐसा महसूस होता है क्या, इस तरह का खतरा?
वो अपना पार्टी बनाने में नाकाम रहने के वजह से वो लोग उम्मीद कर रहे हैं कि पार्टी में जिसको मौका नहीं मिलता, जिसको सही टिकट नहीं मिलता, जिसको कोई जिम्मेदारी नहीं मिले, तो वो आके अप-, हमारे पार्टियों में बसते बोल के अपना खुद का कोई ताकत नहीं रहने के वजह से कोई दूसरा पार्टी दल बदलू को लेके पार्टी बनाने के चक्कर में वो पार्टियां हैं, वो अपने खुद पे लड़ने का कोई हिम्मत रखते नहीं।
जी।
वैसा जो लोग उम्मीद कर रहे हैं कि इसमें से टूटेंगे, लोग आएंगे, हम लोग हुकूमत बनाएंगे, नहीं तो हमारा पार्टी बनाएंगे बोल के जो सोच में है, जो ख्वाबों में है, वो ख्वाबा नाकाब होंगे, मगर उनके ख्वाबा पूरे नहीं होंगे।
जी सर, अभी जो नेताओं से बातचीत होती है इलेक्शन को लेकर के, तो एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर की बात करते हैं और साथ ही ये भी कहा जाता है कि टीआरएस में परिवारवाद बहुत ज़्यादा है। इसकी वजह से कुछ ऐसे नेताओं से भी बात हुई तो उन्होंने कहा कि वो असहज महसूस करते हैं टीआरएस के भीतर, चूंकि आप परिवार के लोग ही एक तरह से डिसीजन लेते हैं। कभी आपको ऐसा फील हुआ?
वैसा कुछ नहीं है। जो लोग ये कहते हैं वो लोगों को उसका अपना पार्टी किस बुनियाद पे तैयार हुआ कांग्रेस पार्टी, आज भी किसके सदारत में पार्टी चल रहा, नाम के वास्ते खड़गे जी को लगाए, मगर वो भी सब सोनिया गांधी नहीं तो राहुल गांधी, कितने पीढ़ी हो गए। यहाँ जो लोग परिवार में है वो लोग सभी तेलंगाना मूवमेंट में काम किए, कुर्बानी किए, वो लोग मूवमेंट में काम किए। जो लोग लायक है, एक से बढ़ के एक लायक है। आप आज देश में किसी नेता का बेटा भी जितना केटीआर के पास काबिलियत है, जो काम वो कर रहे हैं आज म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में हो जान दो, वैसी इंडस्ट्रीज में हो जान दो, आईटी में हो दो, देश भर ही नहीं दुनिया भर घूम के कई इंस्टीट्यूशंस हैदराबाद लाने का कोशिश कर रहे हैं। हैदराबाद में कईयों किस्म के डेवलपमेंट आप देख सकते हैं। एक side underpass, flyovers, metro rail, steel bridge, जाके अपन आज एक्सटेंडेड हैदराबाद देख सकते हैं। नारसिंगी, ये पूरा एरिया गए तो आप कहीं हैदराबाद से हटके, इंडिया से हटके कहीं फॉरेन में रहे सरकार, न्यूयॉर्क में है सरकार दिखते अपने को वो साइबराबाद में उस तरह काम कर रहे काबिलत लोग है, या परिवार का चर्चा ही नहीं है, वो लोग काबिल है, कोई भी नहीं बोल सकते या नाकाबिल लोगों को उठा के तो नहीं चल रहे।
जी। सर, एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर इस बार कितना काम करेगा इलेक्शन में?
जहाँ तक मेरा ख्याल है एंटी इनकम्बेंसी किस वजह से एंटी इनकम्बेंसी रहेगा, अरे वो ये बोलने की बात है, ये, ये बोलने की बात है।
लोग कहीं ऊब जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, तमाम शिकायतें होती है डेवलपमेंट के बावजूद। जी
एंटी इनकम्बेंसी हम लोग जितना वादा किया, जितना मैनिफेस्टो में लगाया, उससे उसको भी हटके काम किया। जो स्कीम्स आज हमारे पास है, देश भर में कोई भी गवर्नमेंट वो स्कीम्स नहीं दे रहा। जो डेवलपमेंट आप देख सकते हैं, हिंदुस्तान में कोई भी स्टेट में इतना डेवलपमेंट नहीं हो रहा। सुविधाएं बढ़ गए, लॉ एंड ऑर्डर बढ़ गया, हर सिस्टम स्ट्रांग करके एक हिंदुस्तानी नहीं बल्कि वर्ल्ड में भी एक हैदराबाद ऐसा मकाम है जो पीसफुल स्टेट है, अच्छा एक्सपैंड हो रहा, कॉस्मोपॉलिटन सिटी हुआ, खूब डेवलपमेंट हो रहा। बोलो ये कहीं भी अपने देश में कोई भी स्टेट में इतना फास्ट डेवलपिंग स्टेट और एक छोटा स्टेट, छोटा स्टेट, न्यू फॉर्म स्टेट, नया बे भी इतना फास्ट तरक्की करना तो नामुमकिन है। देखे सो वाले भी आज अमेरिका से पिछले एक महीने पहले मेरा भाई भी आया था, वो 25-30 साल से यूएस में रहता, फैमिली से आया, देखे वो कुछ ताजुब हो गया, अरे अन्ना ये किधर है, कहाँ थे हैदराबाद, कहाँ पहुँच गया, it's just look like New York बोल के बोलो।
अभी हाल ही में दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल साहब ने बोला कि तेलंगाना में जो काम हुआ है हेल्थ केयर सेक्टर में बहुत बढ़िया काम हुआ है, सिंचाई को लेकर के जो काम हुआ बहुत अच्छा हुआ है। यहाँ की तक कि जो टीडीपी प्रमुख है उन्होंने भी केसीआर की बहुत बड़ाई की कि यहाँ डेवलपमेंट हुआ इसलिए रियल एस्टेट के दाम काफ़ी बढ़े हैं। लेकिन साथ ही डेवलपमेंट के बाद जो बीजेपी के लोग हैं, कांग्रेस के लोग हैं, आरोप लगाते हैं भ्रष्टाचार का। उसमें कालेश्वरम परियोजना को लेकर के कहते हैं कि ये लाखों करोड़ की परियोजना, इन्होंने पैसे फूके लेकिन उतना फायदा नहीं मिलेगा।
देखो भाई, एक बात अगर चंद्रबाबू नायडू साहब तारीफ करें वो तो हमारे पार्टी के विचार से भी विरुद्ध है, फिर भी हकीकत को मानना पड़ा।
जी,
वो केजरीवाल भी आके तारीफ करके गए, जो कोई भी आए तो हैदराबाद तारीफ करने का लायक है, हैदराबाद तारीफ करने के जैसा डेवलपमेंट हो रहा, हैदराबाद आगे बढ़ रहा, मगर कहीं भी पीछे नहीं है।
बिल्कुल।
अब करप्शन की बात, भ्रष्टाचार, उनके पास कोई मुद्दा ही नहीं है। मुद्दा है तो मुद्दा पे चर्चा होना। अगर हम लोग आज कहीं और डेवलपमेंट किए और कहीं और स्कीम्स दे रहे हैं हम लोग, वो स्कीम बढ़ा दे के स्कीम्स बनाने के लिए कोशिश करना, मगर जहाँ कोई भी प्रूफ नहीं है, भ्रष्टाचार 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 एक ही बात, नहीं तो वो एक हिंदुत्ववाद बोलता, एक भ्रष्टाचार बोलता। तुम्हारे पास कोई सबूत है तो लाओ, पेपर लगा के बात करो, कहाँ भ्रष्टाचार हुआ। नहीं तो कोर्ट कचहरी है, हर चीज़ में कोर्ट में जाते हैं ना, जाके कोर्ट में डालो। खाली लोगों को गुमराह करने के लिए कोई ना कोई आरोप लगा के फ़ायदा उठाने का काम वो दो पार्टी कर रहे हैं, जिनके पास कोई मुद्दा नहीं है, डेवलपमेंट के लिए कोई उनके पास विचार नहीं है, जो कोई मैनिफेस्टो नहीं है। सो पार्टियां आज केसीआर के खिलाफ, BRS के खिलाफ बोलना ही उनका काम है। बल्कि आज पिछले 10 दिन से स्टेट में पानी बरस बरसात के वजह से कईयों एरियाज में प्रॉब्लम आया। कहीं भी ये कांग्रेस वाले या बीजेपी वाले जाके अपना सहयोग देना, कोई उन लोग को सपोर्ट करना कहीं भी नहीं करे, बस बोलना एक ही काम है उन लोग को।
जी सर, नेशनल लेवल पर केसीआर साहब ने बीजेपी को चुनौती दी है और एंटी बीजेपी फ्रंट बनाने का उन्होंने बहुत प्रयास किया था। बिहार गए थे, पश्चिम बंगाल गए, केजरीवाल साहब से मिले, सब लोगों से बातचीत की, इंडिया फ्रंट भी बना, लेकिन केसीआर साहब नदारत हैं उसमें। इसको कैसे आप देखेंगे?
हम लोग केसीआर साहब कांग्रेस और बीजेपी दोनों के खिलाफ है, दोनों से इक्वल डिस्टेंस मेंटेन करना चाह रहे, तो वही एजेंडा से वो देश भर जा रहे हैं, अपना प्रचार कर रहे हैं, अपना मुद्दा वो राष्ट्र में लगा के अपना पार्टी बनाने के काम में केसीआर साहब लगे हुए हैं।
जी, और उन्होंने बार बार ये कहा है कि पार्टी अपना विस्तार करेगी दूसरे राज्यों में, खासकर महाराष्ट्र में वो बहुत ज़्यादा सक्रिय हैं। तो आने वाले समय में BRS की क्या स्थिति होगी अन्य राज्यों में तेलंगाना के अलावा?
सभी राष्ट्र में केसीआर साहब काम करना शुरू किए। अभी महाराष्ट्र में एक साइड कर्नाटक में हुआ, आगे चल के मध्य प्रदेश में जिधर जिधर इलेक्शन आते वो स्टेट में ज़रूर केसीआर साहब पार्टी को विस्तार करने के लिए अपने पास एक प्रोग्राम बनाए। जैसे जैसे ज़रूरत पड़ता, जैसे जैसे वहाँ लोग में अपना मांग बढ़ता, वो स्टेट में जाने का काम कर रहे हैं, मगर जहाँ अपना मांग नहीं है वहाँ जाने का काम नहीं कर रहे। ज़रूर इस देश में अल्टरनेट पार्टी BRS बनेगा, कांग्रेस बीजेपी के खिलाफ लड़ेगा, BRS पार्टी एक ऐसी पार्टी बनेगी, एक सेक्युलर पार्टी देश भर में alternate party for both the parties बनेगा आगे।
जी, असदुद्दीन ओवैसी को तीन परसेंट वोट शेयरिंग है तेलंगाना में पिछले चुनाव के हिसाब से, लेकिन इतने शेयरिंग के बाद वो नेशनल हीरो बने रहते हैं और BRS के साथ उनके बड़े घनिष्ठ संबंध है। ओवैसी साहब बिहार में लड़ते हैं चुनाव, यूपी में भी जाते हैं, महाराष्ट्र में जाते हैं। क्या आपको लगता है कि आने वाले समय में ओवैसी साहब आपको भी इनवाइट करेंगे कि आप भी आइए वहां पर साथ मिलकर के लड़ते हैं सब लोग मिलकर, खासकर उत्तर भारत हिंदी क्षेत्र में?
वो खासकर आज आज तक तो अपना पार्टी का प्रचार कर रहे हैं, अपना पार्टी का विचार कर रहे हैं, विस्तार कर रहे हैं।
जी,
देश में एक ओवैसी एक शख्स है जो बार बार जहाँ कहीं भी माइनॉरिटियों का मुद्दा आता है वो खुल के बोलता है। हैदराबाद में ही नहीं, वो दिल्ली जाने के बाद सभी मीडिया उसके पीछे लगा हुआ रहते हैं। वो देश भर जहाँ कहीं भी माइनॉरिटीज़ का मुद्दा रहता, कहीं मसला रहता, वहाँ जाता पहुँचता, वो अपना बयान देता, अपना दिल में जो है माइनॉरिटियों के हित में वो बोलता। उस वजह से लोग उन्होंने घूम रहा है, घर बैठे तो नहीं कर रहा है वो राजनीति। तो आगे बढ़ के अलायंस के बारे में मैं अपना मैं उसमें मेरा वो शक्ति नहीं है, वो केसीआर साहब जो उचित समझते उचित समझते वो करेंगे
बिल्कुल, वो पार्टी का एक फैसला होता है। बिल्कुल, और नीतिगत मसलों पर आप अपनी राय रख भी सकते हैं सर।
ना। हाँ,
आ, साल भर पहले गृह मंत्री का दौरा हुआ था और थुकुगुड़ा में एक बड़ी रैली की गई थी जिसमें अमित शाह जी ने कहा था कि आ, तेलंगाना में खासकर मुसलमानों को बहुत सारे बेनिफिट मिल रहे हैं जो कि गैर वाजिब है। अगर इनकेस बीजेपी सरकार में आती है तो उन बेनिफिट्स को रोल बैक कर लेंगे। कितना जायज़ मानते हैं और कितनी इस आलोचना को आप सही मानते हैं कि मुसलमानों को तुष्टिकरण करने के लिए केसीआर साहब ने बहुत सारे स्कीम्स या बहुत सारे फायदे उनको दिए हैं? खासकर
खासकर हिंदुस्तान का जमहूरियत कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से ये लोग, जो लोग मुसलमान इस देश में हैं वो भी हकदार है।
जी,
जो लोग यहाँ रहना चाहते वो यहाँ रह गए। हिंदुस्तान का पार्टीशन में जो लोग इस देश का भक्ति में यहीं रह गए, तो माइनॉरिटीज़ को सेपरेट या कोई और जात को कम नहीं है, सबको बराबर बंटवारा मिल रहा, सबको सही हक मिल रहा। केसीआर साहब के हुकूमत में, केसीआर साहब के सदारत में कोई कम नहीं, कोई ज़्यादा नहीं, सबको समान दे रहे, सब समान न्याय देने का कोशिश कर रहे। वो लोग खाली कम्युनल हिसाब से बात करते हैं, मगर वो लोग डेवलपमेंट आगे इस देश में वो लोग भी हकदार है, वो लोग भी इक्वल राइट है, वो लोगों को भी वोट राइट है, वो लोग भी इस देश में हिस्सा बोल के जब तक वो सोच नहीं आता ये देश आगे बढ़ भी नहीं सकता। और हकीकत ये है उन लोग को ये देश से अलग नहीं कर सकते, चाहे वो अमित शाह हो, मोदी हो, किसी और हो, वो देश के हिस्सेदार है, वो रहेंगे इधर ही।
बिल्कुल, हर कम्युनिटी का एक संवैधानिक अधिकार है और उसने उस अधिकार के तहत वो अपनी हिस्सेदारी जायज मांग भी सकते हैं और सरकारें उनको देती भी है। सर, एक और बड़ी बात जो आती है तेलंगाना गठन को लेकर के, हमेशा ये एक दावा किया जाता है कि मेहनत केसीआर साहब ने की, उस समय लोगों को गोलबंद किया और बड़ा लंबा संघर्ष किया। कांग्रेस की भी दावेदारी रहती है कि केंद्र में उनकी सरकार थी तब मनमोहन सिंह, उनके प्रयासों की वजह से तेलंगाना राज्य का गठन हो सका। बहुत बड़ा संघर्ष था चुनाव में, इस फायदे फायदे को भुनाने में। आ, आपको लगता है कि इस बार भी ये मुद्दा रहेगा चुनाव में?
अभी डेवलपमेंट मुद्दा रहेगा डेवलपमेंट कौन किए और स्कीम्स पब्लिक का हवाम का जो खिदमत कर रहा है केसीआर साहब, बीआरएस स्कीम्स फ़ायदा जो पहुंचा सक रहा वो मुद्दा रहेगा।
जी,
मगर अब बार बार हो जाने के दस साल हो जाने के बाद वो सोनिया गांधी दिए ने तो मनमोहन दिया, सभी लड़े, सब अपना अपना सहयोग लगा, लगा के जंग लड़ने से तेलंगाना आया, किसी एक के वजह से नहीं आया। ज़्यादा आगे चल के केसीआर साहब वो आगे ले जाने के वजह से सब लोग पीछे आए। मेन मुद्दा उठाए सो वाला केसीआर है। पिछले 2001 से, उससे पहले कई लोग लड़े मगर कोई भी उसमें सक्सेस हासिल नहीं किए।
जी।
केसीआर साहब अपने दिमाग से नॉन वायलेंट तरीके से हासिल करके और हुकूमत में आने के बाद हर कम्युनिटी हर क्षेत्र में डेवलपमेंट करने का कोशिश कर रहे, प्रयास कर रहे, उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा आज सक्सेस हुए। आगे चल के और सभी मसला, मसला हल करने के लिए केसीआर साहब कोशिश कर रहे हैं।
बिल्कुल सर, एक और सवाल कि कैबिनेट डिसीजन जो कि कल हुआ था उसमें बहुत बड़े और क्रांतिकारी फैसले लिए गए, खासकर मेट्रो रेल परियोजना के विस्तार को लेकर के साठ हज़ार करोड़ से ज़्यादा की रकम को लेकर के सरकार ने प्लानिंग की है। इसके अलावा टीएसआरटीसी एम्प्लॉयज़ को रेगुलराइज करने और बहुत से ऐसे फैसले लिए गए जिसमें हजारों करोड़ रुपए की आवश्यकता होगी। तो पब्लिक में एक इंप्रेशन जाता है कि आखिर सरकार इतने पैसे जुटा कहां से पाएगी, ये कहीं ये इलेक्शन स्टंट तो नहीं कि घोषणा कर दिया, सरकार आएगी फिर से तो देखी जाएगी। इस पर क्या कहेंगे आप, कैसे लोगों को समझाएंगे?
हैदराबाद जिस तरीके से डेवलपमेंट हो रहा
जी,
उसके विस्तार में ये जितने भी हैदराबाद में पहुंचने के रास्ते हैं, शायद वो बीबी नगर से हैदराबाद, करीमनगर से हैदराबाद, निज़ामाबाद से हैदराबाद, मेदक से हैदराबाद, ये रोड जो शमशाबाद शादनगर से हैदराबाद, जितने भी रास्ते हैदराबाद में मिलते हैं वो सभी 10-20 साल के बाद भी कहीं भी ट्रैफिक मसला नहीं रहना, ट्रैफिक फ्री फ्लो होना, ट्रैफिक कंजंक्शन नहीं रहना बोल के आज से अपने अगले पीढ़ियों को भी कहीं भी दिक्कत नहीं हुए। सरकार फ्यूचर प्लानिंग के हिसाब से केसीआर साहब काम कर रहे हैं। पैसा वो अपने पास जो बजट है, जो पैसा आ रहा है स्टे-, स्टेट में, उसके हिसाब से प्लानिंग हो रहा, मगर गुमराह करने के लिए केसीआर साहब ऐसे काम करते नहीं, वैसे बातें भी नहीं करते। अभी इमीडिएट तो कल असेंबली में बिल पास हो जाएगा आरटीसी एम्प्लॉयज़ को मर्जर करने का, वहाँ से सैलरीज बढ़ जाते हैं, वो लोग भी स्टेट में अडाप्ट हो जाते, कन्वर्ट हो जाते स्टेट एम्प्लॉयज़।
जी जी।
ये पूरा अकेले काम कर नहीं कर रहे, पूरा कैबिनेट बन बैठ के प्रोस एंड कॉन्स, फ़ायदा नुकसान जो भी सोच के रेवेन्यू सोर्सेज भी कैलकुलेट करके वो ऐलान करें। मगर इलेक्शन से अभी ये इलेक्शन खाली ये 2-4 करोड़ लाखों से वोटों से हमारा हुकूमत आना जाना उससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है।
बिल्कुल सर, ये जैसा कि आप बता रहे थे कि हैदराबाद तरक्की कर रहा है, हैदराबाद का विस्तार हो रहा है, कनेक्टिविटी बढ़ रही है और इस तरह से जब विस्तार होते हैं तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ता है, बहुत सारे लोग माइग्रेट होकर के आते हैं और वास्तविकता यह है कि बड़ी संख्या में हिंदी भाषी लोग भी यहाँ पर हैदराबाद में आए हैं, वो अपना कामकाज करते हैं। आ, उनको लेकर के आप क्या कहेंगे? उनको वोटिंग राइट भी है, उनको कैसे अपने आप में अकोमोडेट कर पाते हैं या आम जनता की कैसी फीलिंग आपको लगती है खासकर हिंदी भाषी को लेकर के, क्योंकि वो लोग आपको सुन रहे हैं, समझ भी रहे हैं हिंदी में?
हिंदी में, हिंदी भाषा नॉर्थ इंडियन ये कॉस्मोपॉलिटन सिटी है।
जी।
ये खाली हिंदी वाले भी है, मलयाली है, कर्नाटक के, देश भर के लोग हैं। जितने अपने उन्नीस स्टेट, 29 स्टेट्स के लोग इधर है।
जी।
यहाँ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी ज़्यादा बढ़ने के वजह से, एक्सपेंशन फास्ट होने के वजह से सभी आ रहे हैं। देश में कोई भी कहीं भी जी सकता, कहीं भी रह सकता, कहीं भी जॉब कर सकता, अपना घर बसा सकता, उसको रोकने वाला कोई नहीं है। ये अपना देश का संविधान वैसा बना है, कोई भी कहीं भी जा जाके रह सकता।
जी, मुशीराबाद की फिर से चर्चा करेंगे, वहाँ कितने लोग हैं हिंदी वोटर्स आपके, उनको क्या आप मैसेज देंगे खासकर डेवलपमेंट को लेकर?
मुशीराबाद में भी कईयों किस्म के लोग हैं, कईयों जात, कईयों मजहब, माइनॉरिटी भी अधिक संख्या में रहते हैं, बाकी अपने लोग भी रहते, सभी लोग हिंदी बेल्ट वाले भी रहते हैं, बंगाली है, सभी लोगों को भी वहाँ पूरा पूरा उनके लिए सभी सुविधा है, फुल सिक्योरिटी है, कोई किसी को कोई दिक्कत नहीं है।
जी।
कोई अपना, सब अपना अपना काम कर रहे हैं, सब अपना अपना ज़िंदगी आराम से जी रहे, खुशी से जी रहे, कोई किसी को दिक्कत नहीं होगा। मुशीराबाद में ही नहीं, तेलंगाना स्टेट में कोई भी आ सकता, कोई भी काम कर सकता, कोई घर बसा सकता, कोई भी अपना कारोबार सकता, इसके लिए कोई किसी को दिक्कत नहीं रहेगा। हुकूमत उनके साथ है, केसीआर साहब उनके साथ रहेगा, हुकूमत पूरा पूरा उनको सहयोग देगा, उनको सिक्योरिटी देगा।
जी सर, बहुत सारे मुद्दों पर बात हुई, इलेक्शन को लेकर के खास तौर पर मुशीराबाद के बारे में बात हुई। आखिर में एक बार आपसे स्पष्ट तौर पर और थोड़ा लंबा वक्त लेकर के भी आप बोल सकते हैं कि चुनाव को लेकर के सरगर्मी अब कितने दिनों में और बहुत तेज हो जाएगी, इसके अलावा आपकी पार्टी की क्या रणनीति होगी जिसके हिसाब से आप वोटर्स को अट्रैक्ट कर पाएं, बाकी पार्टियों को आप किस नजरिए से देखते हैं, ये सब बातें एक बार फिर से अगर आप बता दें तो।
अभी बाकी पार्टी कोई रेस में है नहीं, कोई हमारे आसपास भी नहीं है, उनके पास कोई एजेंडा, ना कोई मैनिफेस्टो, एक ही एजेंडा है, टीआरएस भ्रष्टाचार, वो प्रचार से कोई नहीं कर सकता।
जी।
और एक पार्टी राम नाम से जपता, उनके पास कोई एजेंडा कोई मैनिफेस्टो नहीं है। बस हमारे को कोई कॉम्पिटिटर है बोल के हम लोग तो सोच रहे नहीं। पब्लिक को जो हम लोग खिदमत कर रहे हैं, जो डेवलपमेंट दिखा रहे हैं, जो स्कीम्स हम दे रहे हैं, उससे लोग बहुत खुश है। आगे और भी स्कीम्स बढ़ाएंगे, और भी लोगों को सुविधा बढ़ाएंगे, और भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम इसका फ़ायदा देने का कोशिश कर रहे हैं। उस वजह से टीआरएस BRS पार्टी को आसानी से लोग जीतेंगे। फिर तीसरा टाइम भी हमारा हुकूमत भारी मेजॉरिटी से फिर आने का पूरा पूरा विश्वास है, पूरा इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई डाउट भी नहीं है।
तो BRS के बेहद सीनियर और दमदार नेता M.N.Sriniwas गारू ने साफ तौर पर कहा कि उनकी पार्टी ने काफ़ी कुछ विकास का काम किया है तेलंगाना में, हैदराबाद को लेकर के, और विकास के इस मुद्दे को लेकर के ही वो लोगों के बीच जाएंगे और लोगों से वोट मांगेंगे। खासकर मुशीराबाद की बात की जाए तो श्रीनिवास गारू ने कहा कि वहां पर प्रतिस्पर्धी हैं और ये फैसला पार्टी को करना है कि उनकी दावेदारी को कैसे ली जाती है। इस पूरी चर्चा के लिए बहुत बहुत धन्यवाद श्रीनिवास गारू।
धन्यवाद, thank you.